Hello friends, welcome back to my channel. और आप लोग मेरे से कमेंट पे पूछ भी रहे हैं कि पूरे बिहार में कितने ऐसे लोग हैं जो एनआईओएस है और सीटीईटी क्वालिफाई हैं। तो इन न्यूज़पेपर का है, मतलब इसमें पूरा सही दिया गया है। इसके सत्यता की पुष्टि मैं नहीं करती हूँ क्योंकि मैं इस बात से परिचित नहीं हूँ, लेकिन न्यूज़पेपर में जो दिया गया है तो उसको मैं आप लोगों तक पहुँचा रही हूँ, क्योंकि ऐसे ही न्यूज़पेपर में आने ही गया होगा, कुछ ना कुछ आइडिया होने के बाद ही न्यूज़पेपर में आता है। तो ऊपर देख सकते हैं लिखा हुआ है खुशखबरी, हाई कोर्ट ने एनआईओएस से डीएलएड करने वाले शिक्षकों को नियोजन में शामिल करने का आदेश दिया। हल्का सा कटा हुआ है, ऊपर आप गौर से देखेंगे तो आप उसको पढ़ पाएंगे। तो इसके अनुसार प्रदेश भर में, मतलब पूरे बिहार में पचास हज़ार ऐसे शिक्षक हैं जो इससे लाभान्वित होंगे। मतलब पचास हज़ार ऐसे शिक्षक होंगे जो CTET पास होंगे, ठीक है। देखिए, एनआईओएस से डीएलएड करने वाले करीब पचास हज़ार शिक्षकों को नियोजन में फ़ायदा मिलेगा। ये मतलब प्राइवेट स्कूल और सरकारी स्कूल दोनों का डाटा है। ये पचास हज़ार ऐसे शिक्षक हैं जो एनआईओएस है और CTET पास है। हाई कोर्ट ने डीएलएड शिक्षकों के नियोजन में शामिल करने का आदेश दिया है। इसका फ़ायदा उन्हीं शिक्षकों को मिलेगा जो टीईटी या सीटीईटी उत्तीर्ण होंगे। निजी स्कूल के जो शिक्षक सीटीईटी उत्तीर्ण है उन्हें ही प्राथमिक एवं मध्य स्कूल में नियोजन में आवेदन करने का मौका मिलेगा। वहीं सरकारी स्कूल के उन शिक्षकों को फायदा मिलेगा जो छठी से आठवीं तक के शिक्षक नियोजन के लिए आवेदन करना चाहते हैं। ज्ञात हो कि प्रदेश भर में दो लाख तिरसठ हजार शिक्षकों ने एनआईओएस से डीएलएड किया था। देखिए, अपने बिहार में, पूरे बिहार में दो लाख तिरसठ हजार शिक्षक थे जो एनआईओएस से डीएलएड किए थे, जिनमें से पचास हजार टीईटी पास है, मतलब CTET पास है। ये शिक्षक बिना एलिमेंट्री प्रशिक्षण के सालों से पढ़ा रहे थे। ऐसे में इन्हें राज्य सरकार के सहयोग से एनआईओएस से प्रशिक्षित किया गया, लेकिन इस शिक्षकों के पास टीईटी या सीटीईटी का प्रमाण पत्र नहीं है, जबकि स्कूल में शिक्षक बनने के लिए टीईटी और सीटीईटी उत्तीर्ण होना आवश्यक है। ठीक है, छठी से आठवीं तक में शिक्षक बनने का मिलेगा मौका। टीईटी एसटीईटी उत्तीर्ण शिक्षक संघ के प्रवक्ता अश्विनी पांडे ने बताया कि एक से पाँचवीं तक में पैंतीस हजार लगभग ऐसे शिक्षक हैं जिन्हें इसका फायदा होगा, और वन टू फाइव में पैंतीस हजार लोग पास हैं सीटीईटी। ठीक है, और डीएलएड उत्तीर्ण होने के बाद सरकारी स्कूलों में कार्यरत इन शिक्षकों की संख्या छठी से आठवीं के लिए आवेदन में मौका मिलेगा। और जो शिक्षक सिक्स टू एट पास है और सरकारी स्कूल में वन टू फाइव में शिक्षक है तो उन्हें भी सिक्स टू एट में नियोजन में मौका मिलेगा। पंद्रह सौ सी टी ई टी उत्तीर्ण शिक्षक ही है प्राथमिक एवं माध्यमिक स्कूलों में, और 1500 सी टी ई टी उत्तीर्ण शिक्षक है जो प्राथमिक या माध्यमिक स्कूलों में है। शिक्षक नियोजन 2019 के अनुसार जिन अभ्यर्थियों ने 1 अगस्त 2019 तक टीईटी या सीटीईटी किया है वे ही इस शिक्षक नियोजन में शामिल होंगे। हाँ, और एक और बात कि 1 अगस्त तक जो लोग पास कर चुके हैं, मतलब दिसंबर वाले हमेशा मेरे से पूछते रहते हैं, तो उनको मैं क्लियर कर देती हूँ कि जो लोग 1 अगस्त तक पास है वही इसमें शामिल हो सकते हैं, क्योंकि वो जो निकला था नोटिफिकेशन उसमें ये चीज़ क्लियर कर दिया गया था, तो इस वजह से, ठीक है। सीबीएसई की माने तो जुलाई में आयोजित सीटीईटी में बिहार के 1500 के लगभग अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए थे। ऐसे में शिक्षक नियोजन में केवल इन निजी स्कूलों के 1500 को मौका मिलेगा। और सीबीएसई का ऐसा कहना है कि जुलाई में जो सीटीईटी आयोजित हुआ था उसमें लगभग 1500 उत्तीर्ण हुए थे, और ऐसे में शिक्षक नियोजन में केवल इन निजी स्कूलों के 1500 को मौका मिलेगा। और एक तरफ देखिए यहाँ पे दे रहा है कि प्रदेश भर में पचास हज़ार शिक्षक इससे लाभान्वित होंगे, ठीक है। और इधर दे रहा है कि सीबीएसई के अनुसार, अगर सीबीएसई का आप मानते हैं तो 1500 अभ्यर्थी इसमें उत्तीर्ण हुए हैं। तो अब देखना ये है कि इसमें सही न्यूज़ क्या है, ठीक है। तो वैसे मैं इस पे पूरा कोशिश करूँगी कि सही डाटा आप लोगों तक पहुँचाऊँ कि क्या सही है और क्या गलत है। हंड्रेड परसेंट श्योर किसी भी चीज़ को नहीं बोल सकते हैं। पचास हज़ार जो ये दे रहा है, पचास हज़ार बहुत अधिक होता है, तो मुझे भी नहीं लगता कि पचास हज़ार शिक्षक होंगे जो CTET उत्तीर्ण होंगे, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में CTET उत्तीर्ण करना तो इतना तो बिहार का रिजल्ट भी नहीं आता है। तो ये स्थिति है, तो देखते हैं कि हो सकता है यही वाला न्यूज़ सही हो, क्योंकि ये सीबीएसई के अनुसार है, ठीक है, ये सीबीएसई के अनुसार है। और, और ये जो T T S T T उत्तीर्ण शिक्षक संघ है, प्रवक्ता अश्विनी पांडे, उनका कहना था कि पैंतीस हज़ार शिक्षक होंगे जिनको इससे फ़ायदा मिलेगा। तो अब आगे जो भी अपडेट आता है न्यूज़पेपर में या कहीं से भी मेरे पास कोई भी अपडेट आता है तो उससे मैं आप लोगों को अपडेट ज़रूर करूंगी। तो जो भी लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा लीजिए, ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।